हेलो माय फ्रेंड्स, आप सभी का मेरे YouTube channel sumansdeliciouskitchen में स्वागत है। आज मैं आप सभी के लिए बच्चों के फेवरेट चॉकलेट वेफर रोल घर पर कैसे बनाते हैं उसकी रेसिपी लेकर आई हूँ। देखिए हमारी चॉकलेट वेफर रोल कितने ज़्यादा टेस्टी लग रहे हैं, बिल्कुल क्रंची और क्रिस्पी हैं। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। इसे बनाने के लिए हमें सबसे पहले चाहिए
एक बोल, उसके ऊपर हम एक छलनी रखते हैं। अब हम उसमें एक कटोरी या लगभग 100 ग्राम मैदा डालते हैं। अब हम इसके अंदर उसी कटोरी जितनी नाप कर एक कटोरी पिसी चीनी डाल देते हैं। अब हम इसमें दो बड़े चम्मच कोको पाउडर डाल देते हैं। अब हम इसमें आधा चम्मच बेकिंग पाउडर डाल देते हैं। इससे हमारे चॉकलेट रोल बहुत ही क्रिस्पी बनेंगे। अब हम इसमें एक चुटकी नमक डाल देते हैं और अब हम इन सभी पाउडर्स को अच्छे से छान लेते हैं। अगर इन पाउडर्स में कोई गुठली हुई तो छानने से वो निकल जाती है, इसलिए हमें इन्हें छानना ज़रूरी होता है। देखिए हमारी गुठलियाँ अलग हो गई हैं छानने की वजह से। अब हम इन सभी पाउडर्स को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसमें हम दो बड़े चम्मच रिफाइंड ऑयल डाल देते हैं और अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब हम इसके अंदर हल्का गर्म दूध डालेंगे और उसी से इसका स्मूथ सा बैटर तैयार करेंगे। हमें धीरे-धीरे करके इस दूध को डालना होगा और हमें फ्रिज का दूध बिल्कुल भी नहीं लेना है, उसे हल्का सा गर्म करना है और तभी इसे इसमें यूज़ करना है। धीरे-धीरे हम इसमें दूध को डालते जाएंगे और इसे अच्छे से मिक्स करते जाएंगे। देखिए हमने सारा दूध डालकर इसका एक अच्छा सा स्मूथ बैटर तैयार कर लिया है। इसकी कंसिस्टेंसी यही होनी चाहिए। अब हमारा बैटर बिल्कुल तैयार है। अब हम इसके अंदर एक चम्मच वनीला एसेंस डाल देते हैं और इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं।
अब हम इसको दो मिनट के लिए ढक कर रख देते हैं। हम एक नॉन स्टिक पैन को गैस पर बिल्कुल हल्का गर्म करते हैं। अब गैस ऑफ करके उसे नीचे उतारते हैं और उस पर हमारा एक चम्मच बैटर डालते हैं और इसे डालने के बाद हमें अच्छे से चम्मच से इसे फैलाना होगा। अगर आप इसे चम्मच से नहीं फैला पा रहे हैं तो आप इस टाइप की ब्रश का भी यूज़ कर सकते हैं। आपको इसे बिल्कुल पतला पतला सभी जगह से इक्वली फैलाना होगा। आपको ये ध्यान रखना है कि इसके बीच में बिल्कुल भी गैप नहीं होना चाहिए। हमने इसे बिल्कुल पतला, गोल और सभी जगह से अच्छे से फैला दिया है। अब हम सबसे पहले गैस को ऑन करते हैं। हमें इस बात का ध्यान रखना होगा कि हमें गैस को लो ही रखना है। लो गैस पर ही हमें इसे सेक कर बनाना है। अब हम इसके ऊपर पैन को रखते हैं और हमें दो से तीन मिनट लगने वाले हैं wafer को सेकने में। देखिए हमारा wafer कितने अच्छे से सिकने लगा है, इसका कलर भी काफ़ी चेंज हो गया है और अब इसमें बबल्स भी निकलने लगे हैं। इन बबल्स से ये पता चलता है कि हमारा wafer सेकने लगा है। ये बबल्स हमारी wafer की पहचान है कि ये अब सिक गया है और अब हम इसे पलट देना चाहिए। तो अब हम इसे पलटने की तैयारी करते हैं और दूसरी साइड से सेकते हैं। अब हम एक स्पैचुले की हेल्प से इसे थोड़ा सा उतारने की कोशिश करेंगे, बिल्कुल सावधानी से और बहुत आराम से। और अब हम इसे गैस के ऊपर से नीचे रख लेते हैं और अब हम इसे अपने हाथों की हेल्प से आसानी से आराम से उतारते हुए पलट कर रख देंगे, जिससे हमारा wafer दूसरी साइड से भी सिक जाए। और अब इसे गैस पर रख देते हैं। इस बात का आप स्पेशली ध्यान रखें कि गैस की फ्लेम लो ही होनी चाहिए। हमें इसे एक मिनट तक और सेकना होगा। आप चाहें तो इसे एक बार उठाकर देख भी सकते हैं कि हमारा wafer सिक गया है या नहीं। अब हमारा wafer सिक गया है। अब हम इसे गैस से उतार लेते हैं और एक बारीक सी स्टिक की हेल्प से इसे फटाफट से रोल कर देते हैं। आपके पास कोई स्टिक ना हो तो आप एक स्ट्रो या फिर किसी पेंसिल की हेल्प से भी इसे रोल कर सकते हैं और इसे आराम से रोल करके रख देते हैं। अब हम पैन को एक टिश्यू की हेल्प से साफ़ कर लेते हैं और इसमें बाकी के रोल भी बनाते हैं। मैं आपको एक और wafer रोल बना के दिखाती हूँ। हमने पहले से ही पैन को बहुत हल्का गर्म कर लिया था और उसके ऊपर हम थोड़ा सा बैटर डालकर उसे अच्छे से फैला देंगे। आप चाहें तो इसे चम्मच से भी कर सकते हैं और ब्रश की हेल्प से भी इसे इक्वली फैला सकते हैं।
मैं इसे फटाफट से ब्रश की हेल्प से गोल, इक्वल और बिल्कुल पतला फैला लेती हूँ। ब्रश की हेल्प से हमें इसे फैलाने में ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है और ये काफ़ी अच्छा फैल जाता है। अब हम गैस को फिर से ऑन कर लेते हैं और हम गैस की बिल्कुल लो फ्लेम कर देते हैं और उसके बाद ही हम पैन को गैस पर रखते हैं और फिर से इसे दो से तीन मिनट हमें एक साइड से सेकना होगा। इसकी पहचान यही है कि बबल्स आने लगते हैं। देखिए इसका कलर काफ़ी चेंज हो गया है। जैसे ही अब इसमें बबल्स आएंगे हमें इसे पलट देना होगा। देखिए इसमें बबल्स आने शुरू हो गए हैं। तो अब हमें इसे केयरफुली पलट देना होगा। हमें एक स्पैचुले की हेल्प से इसे थोड़ा सा उतारना होगा किनारे से। अब हम गैस पे से इसे नीचे उतार लेंगे और अपने हाथों की हेल्प से आराम से इसे उतार कर पलट देंगे। और अब हमें इसे दूसरी साइड से भी सेक लेना होगा। इसे वापस से गैस पर रख देते हैं। गैस की फ्लेम अभी भी लो ही है। तो अब इसे हम सेक लेते हैं। लगभग एक मिनट लगेगा हमें इसमें सेकने में। अब हमारा सेकंड wafer रोल भी तैयार है बिल्कुल। अब हम इसे फटाफट से रोल कर लेते हैं। अगर आपने इसे बनाने के तुरंत बाद रोल नहीं किया तो ये ठंडा होने के बाद हार्ड हो सकता है और उसके बाद ये रोल भी नहीं होगा। तो इसीलिए आपको इस स्टेप को बहुत ही अच्छे से और बहुत फटाफट करना होगा। इसी तरीके से हम बाकी के भी रोल्स बनाकर रख लेते हैं। हमने इस सारे रोल्स को बनाकर तैयार कर लिया है। अब मैं आपको एक रोल को तोड़कर दिखाती हूँ। ये देखिए, ये कितना क्रिस्पी बना है, बहुत ही ज़्यादा क्रंची है, एकदम से टूटता जा रहा है। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं खाने में। आप इन सभी को बनाकर एक एयर टाइट कंटेनर में बंद कर कर रख दीजिएगा, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगे, एकदम क्रिस्पी बने रहेंगे। यहाँ पर हमने नटेला लिया है, चॉकलेट स्प्रेड, जो हम इन रोल्स के अंदर भरने वाले हैं। हमने यहाँ पर एक पाइपिंग बैग लिया है जिसकी हेल्प से हम इन चॉकलेट रोल्स के अंदर चॉकलेट स्प्रेड को डालेंगे। अब सबसे पहले हम इस पाइपिंग बैग में चॉकलेट स्प्रेड को चम्मच की हेल्प से डाल देते हैं। अब हम एक wafer को हाथ में उठाकर उसके अंदर इस पाइपिंग बैग की हेल्प से इस चॉकलेट स्प्रेड को इसके अंदर अच्छे से फिल कर देंगे। एक साइड से फिल करने के बाद हम अब दूसरी साइड से फिल करेंगे इसे अच्छे से।
आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। बिना चॉकलेट स्प्रेड के भी आप इसे खाएंगे तो ये बहुत ही टेस्टी लगेंगे। और अगर आपके पास चॉकलेट स्प्रेड ना हो तो आप इसके अंदर मेल्टेड चॉकलेट को भी फिल कर सकते हैं।
ये बच्चों को बहुत ही पसंद होते हैं। तो आप एक ही बारी में बहुत सारे चॉकलेट रोल्स बनाकर उन्हें एयर टाइट कंटेनर में भर के रख दीजिए और वो 15 से 20 दिन तक ख़राब नहीं होते हैं।
देखिए हमारे चॉकलेट रोल्स कितने ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं देखने में और साथ ही साथ खाने में ये बहुत ज़्यादा टेस्टी भी हैं। इनके अंदर हमने चॉकलेट स्प्रेड को अच्छे से फिल किया हुआ है तो ये और भी ज़्यादा चॉकलेटी हो गए हैं।
तो देर किस बात की, झटपट इन्हें कभी भी घर पर बनाइए और एंजॉय कीजिए। आपको हमारे वीडियोस पसंद आई हों तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि हमारी आने वाली नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहें। Thanks for watching. मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो के साथ।